नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल घरेलू नुस्के पर आप सभी का सुवागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे मखाना खाने के फाइदों के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं मखाना एक हलका फुलका स्नेक है जिसे हम सूखे मेयो में सामिल करते हैं अगर इसे नियमी तोर पर सही तरीके से अपनी डाइट में सामिल किया जाए तो इसके एगनत सेहत लाब पाई जा सकते हैं तो आईए जान लेते मखाना खाने की सेवन की विधी के बारे में अगर आप जल से जल्द मधूमे को खतम करना चाते हैं और सेहत के अन्य लाब पाना चाते हैं तो सुबह खाली पेट चार मखाने खाएं इनका सेवन कुछ दिनों तक लगातार करें तो आईए जान लेते मखाना खाने की फाइदों के बारे में नमबर एक आप मखाने की चार दानों का सेवन करके सुगर से हमेशा के लिए चुटकार अपा सकते हैं इसके सेवन से सरीर में इंसलीन बनने लगता है और सुगर की मातरा कम हो जाती है फिर धीरे धीरे सुगर रोग भी खतम हो जाता है नमबर दो दिल के लिए फाइदेमंद मखाना केवल सुगर के मरीज के लिए ही नहीं बलकि हार्ट अटेक जैसी गंभीर बिमारियों में भी फाइदेमंद है इनके सेवन से दिल सुष्थ रहता है और पाचन के लिए भी दुरूस रहती है नमबर त जोडो कदर दूर मखाने में केलसम भरपूर मात्रा में होता है इनका सेवन जोडो के दर्द गठिया जैसे मरीजों के लिए काफी फाइदेमंद साबित होता है नमबर पाचन में सुधार मखाना एंटी ओक्सिडेंट से भरपूर होता है जो सभी आयूवर के लोगों को आ सब्सक्राइब करना न भूले कर दो